हैलो दस्तो आज हम रिव्यू करेंगे फिल्म एनिमल एनिमल जो कि कली रिलीज हुई और बहुत जवर्दस ओपनिंग हुई है फिल्म का बजट कुछ लोग कह रहे हैं सो करोल है कुछ लोग कह रहे हैं 200 करोल पर है कह सकते हैं 150 करोल के आसपास फिल्म का बजट है और फिल्म भवे इस तर पर बनाई गई बड़े इस तर पर बनाई गई फिल्म कई भाषाओं में रिलीस करी गई और ये भी ध्यान में रखे बनाई गई कि फॉरण के जो मार्केट है overseas मार्केट में फिल्म अच्छा विवसाय करें और कर भी रही है, पहले इनकी रिपोर्ट आने के बाद ये पता लगता है, फिल्म में ऐसा क्या है, ऐसे क्या खास बाते हैं, जिस वैसे फिल्म में इतनी जोड़ास ओपनिंग मिली है, तो चलिए पहली चीज़ तो फिल्म का नाम, एनिमल, फिल्म जो आप देखेंगे पूर सटी टाइटल है, पहली चीज़, दूरी चीज़ फिल्म के डायरेक्टर संदीव वेंगा, संदीव रेडी वेंगा, जो की कबीर सिंग जिसके पर बेस मूवी आई थी, एक साउथ की, उसको भी उन्होंने डायरेक्ट किया था, और ये इनकी दूसरी मूवी है, बलकि और सिंस भी हैं, लेकिन आज कल का जो महौल है, उसमें इतना ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते हैं, आप सब कुछ ऐसे ही चल रहा है, और समय के साथ परिभाशाएं भी बदलती चली जा रही हैं, और परियावरन भी बदल रहा है, समाज का महौल भी बदल रहा है, तो उस ही जैसे कि मैंने आपको बताया, एक्टिंग बॉबी दियोल, पहली बार एक विलेन के रूप में फिल्म में आपको नज़र आएंगे, अभी तक हाला कि सेल में आते थे, छोटा रोल है, बहुत बड़ा तो नहीं है, लेकिन बहुत अच्छे तरीक से नभाए है उन्होंने, इसके अलाब अनिल कपूर भी एक अलग से रोल में है, पहली बार उनको एक बिजिसमेन के रूप में दिखाएगा, जो कि अपने बेटे से उसके रिलेशन्स, इस पूरे टॉपिक ओपर फिल्म बेजड है, बेटा अपने पापा से बहुत ज़्यादा प्यार करता है, बच इसके बेटे डिमरी, जोने जोया का करदार निवाया, तो कुछ करदार और इनकी चोटे रोल्स हैं, उन्हें अपने करदार को अच्छे से निवाया, लेकिन ज़्यादा कुछ करने को नहीं था, रश्मी का मंदाना ने अच्छे से फिल्म को निवाया, अच्छी एक्टिं इसमें नज़र आने वाले हैं, क्योंकि फिल्म कई भाशाओं में रिलीज होगी, अंतराश्य इससा को देखके बनाएगी, तो स्टंस वगरा भी, उसके लिए भी विदेशी स्टंसमें की मदद दी गई है, बहुत सारी चीज़ें आपको इसमें लाज दे लिए लाइफ न अब ही गाने अच्छे हैं, सोने निगम का गाया वो गाना मुझे सबस्दा पसंद आया, और शायद लॉंग रन में वही गाना चलने वाला भी है, बाकि आरिजी सिंग के गाने तो चलते ही हैं आजकल, अब आए मेन बात करते हैं, फिल्म के हीरो यानि रनबीर कपूर की, तो संजू के बाद, पहली बार ऐसी मुवी लगी कि रनबीर कपूर अपने बूते किसी फिल्म को चला सकते हैं, उनको एज़ सुपर स्टार पेश किया गया, उन्होंने एक्टिंग भी बहुत जबर्दस किया, आज तक कि शायद सबसे बड़े एक्टिंग संजू के बाद किये तो इस फिल्म ने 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 किये, और कई बार ये मुझे लगा भी जैसे संजू के ही गेट अप भी वही यूज किया गया, लबे बाल, वही चेरा, लेकिन एक्टिंग वाक़ी बहुत अच्छी करी और खास्तोर से एक सीन जो आपने ट्रेलर में भी देखा होगा, अनिल कपूर के बाल रूप में दिखाया है, उसने भी बहुत बड़ी आक्टिंग करी है, और विलेन के रूप में मैंने आपको बता ही दिया, और हाँ एक बात और बताओ, को फिल्म का दूसरा या तीसरा पार्ट भी जरूर बनने वाला है, क्योंकि फिल्म को कुछ इस तरह से मुवी, लेकिन आपको कभी भी बोर्ड नहीं होने जाती है, हाँ कई बार थोड़ा सा आपको लगता है कि एक्शन बहुत ज़्यादा है, हिंसा बहुत ज़्यादा है, और कई बार ऐसा लगता है कि शायद प्रोडिशर डिरेक्टर किसी एक कार्टून से प्रेरित होकर के उन्होंने फिल्म को बनाया होगा, लेकिन अच्छा है, फिल्म में कही बार आपको हौल में सीटियां सुनने को मिलेंग één, कही बार आपको ताहलियां भी सुनने को मिलेंगी, और बहुत जबदस ओप्रियों सान जाते, हने कि एक बहुत जबदस हिट मिल गई, कलाकारों के बहुत अच्छा है Sinema जगत के लिए पर और Audence के लिए अच्छा है, और Audencebon us aise film देखना चाहती है, जिसमें बोरना हो, सब्जेक थड़ सा अलवगभा हुँ स्वड़सा हरटके हो, Direction अच्छह हो, Music अचल हो, Location बहुत अच्छी हों, और बाकी कुछ मैंने आपको बताया लार्ज देन लाइफ है अच्छी मोवी है आप देख सकते हैं देख सकते हैं आप इसको इसके बाबी देवल के लिए देख सकते हैं रश्मिका मंदाना के लिए देख सकते हैं आप फिल्म के हीरो रनबीर कपूर के लिए और रनबीर बहुत बड़े रोल नहीं है लेकिन हाँ अपनी उपस्तिती दर्च करवाते हैं अब इस एज में जाकर भी छोटी मोटे रोल मिल रहे हैं अच्छी चीज़े आइज बहुत मैचियर हो गई है मारकेट बहुत बड़ा हो गया है इंटरनेशनल मारकेट हो चुका है कही जगा र भी देखने को लगती है कि बहुत भविस्ता कि फिल्म बनी है और फिल्म बनी भी एच्छे एक्टिंग भी बहुत अच्छी करी खास दौर से रनवीर कपूर और अनिल कपूर इन दोनों ने बहुत बड़ी एक्टिंग करी और हर किड़ार ने अपना रोल उसमें बखुभ भी निभाया, छोटा किरदार हो, बड़ा किरदार हो, डिरेक्टर की भी तारीफ करनी पड़ेगी, और उनके विजन की तारीफ करनी पड़ेगी, चीजों कुछ अलग तरीके से फिल्म आए गया है, तो बस ये था आज का रिवियू, और आप लोग भी जाएए देखके आए फिल्म बहुत अच्छी है, मैंने तो फ़स्जे फ़स्जे उदेखा, उमीद करता हूँ, आप लोगी फिल्म बहुत पसंद आने वाली है, हाँ, बस दिमाग को घर पे रखे जाएगा, दिमाग मत लगाएगा, फिल्म में दिमाग लगाने के लिए नहीं है, एंजॉई आपने, तो उसमें ऐसा आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला है, फिल्म लार्जर दिन लाइफ है, सब कुछ बहुत भवे इस तर पे है, चाहे वो रनभी कपूर की लाइफ, आप चुकि कहानी भी ऐसे ही दिखाएगी कि इन इरिया के नंबर वन दिस्ट लिस्ट है अनिल पूर, और बाकी स्टोरी में पूरी नहीं बताऊंगा, आप जाएए और देखें, एंजॉय किजी मूवी को, तो जाएए और मूवी देखे आए, और बताएए, रिव्यू मैं फिल्म में देना चाहूंगा आपको, लोकेशन के साब से बहुत अच्छा, एक्टिंग के पतार देते हैं, एक कलाकार की और एक डिरेक्टर की, बडिसर की, यही कल्पना होती है, यह आपको लाज़न लाइफ चींद गया, अब महौल बदल भी बहुत गया, उस लिहाँ से कह सकते हैं, एक अच्छी मूवी है, एंजॉय किजीए, दिमाग घर पे रखे जाएए, अच्छा रहता है, यह कैसा लगा आपको मेरा रिव्यू, अगली बार फिर आता हूं आपसे मिलने के लिए, तब तक आप लोग अपने घरों में सुच्छ रहे हैं, मस्ट रहे हैं, वेस्ट रहे हैं, यंग दिखे हैं, देखते रहे हैं, मेरे वीडियो उसको बहुत तर र जो मदा हॉल में आता है और घर में नहीं आता है, आपको बीगली तो एक बार फिर आपसे विदा लेता हूं, वेस्ट रहे हैं, तब बेए